हेलो फ्रेंड्स, मैं राजेश कुमार। तो आज हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, वो क्या है, Regulation of glycolysis. इससे पहले हम कर चुके हैं, पिछले वाले लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था कि शॉर्ट ट्रिक के बारे में पढ़ा था कि glycolysis की शॉर्ट ट्रिक है, काफ़ी इफेक्टिव थी और याद करने में भी काफ़ी आसान थी। ठीक है, आज हम पढ़ने वाले हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी डाल दिया है, अगर जो शॉर्ट ट्रिक glycolysis की नहीं पढ़ी है या फिर पूरा डिटेल्ड मैकेनिज्म नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके एक बार चेक कर लेना, पढ़ लेना। ठीक है, तो regulation, how we regulate the glycolysis. Regulate का मतलब ये है कि हम, regulate का मतलब है कि कोई भी चीज़ ऑन होना या फिर कोई भी चीज़ ऑफ होना। ठीक है, एक लिमिटेड नंबर के बाद में चीज़ें अपने आप बंद हो जाना। ठीक है, जैसे सेल के अंदर किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है, थोड़े टाइम के बाद में क्या है, वो सेल मतलब अपने आप चीज़ें लेना बंद कर देंगे। ठीक है, मतलब अब मेरे को भाई ज़रूरत नहीं है तो मेरे को नहीं चाहिए। ठीक है, सिंपल सी बात है। ठीक है, regulate का मतलब ये है कि किसी भी चीज़ को ऑन या ऑफ करना। उसी तरह से जो glycolysis साइकिल थी उसमें मेरे पास जो इरिवर्सिबल स्टेप्स थे वहाँ पे हम glycolysis साइकिल को regulate कर सकते हैं, ऑन या ऑफ कर सकते हैं वहाँ पे। तो के वो तीन स्टेप्स कौन से कौन से थे? ठीक है, फर्स्ट स्टेप मैं बताऊंगा, जो पहला था स्टेप, स्टेप फर्स्ट, स्टेप फर्स्ट में क्या था कि glucose molecule, glucose molecule convert हो रहा था किसके अंदर, ग्लूकोज, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट के अंदर। ठीक है, glucose molecule कन्वर्ट हो रहा था किसके अंदर, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट के अंदर, in the presence of hexokinase enzyme, hexokinase enzyme, इसकी शॉर्ट फॉर्म में लिख सकता हूँ एच के, Hexokinase, और एक एटीपी का लॉस हो रहा था। ठीक है, one ATP convert into one ADP. तो ठीक है, ये तो स्टेप फर्स्ट को हम मैं कैसे regulate कर सकता हूँ। ठीक है, अब देखो Hexokinase, Hexokinase जैसे देखो फर्स्ट क्या है, Hexokinase. अब Hexokinase enzyme को ये कैसे एक्टिवेट होगा और कैसे डीएक्टिवेट होगा मैं देखने जा रहा हूँ। देखो फर्स्ट देखो, ये पॉजिटिव का मतलब है activator, कि कौन से फैक्टर हैं कि इसको क्या करेंगे, एक्टिवेट करेंगे Hexokinase को। पहला तो क्या है कि मतलब अगर एएमपी, और कौन से फैक्टर जो हैं मतलब इनहिबिट करेंगे, इनहिबिट। ठीक है, तो activator का नाम जो है मैं लिखने जा रहा हूँ, activator जो है वो है एएमपी, ठीक है, एएमपी। ये स्टेप फर्स्ट था glycolysis का। इसके अंदर मैं बता रहा हूँ कि Hexokinase एंजाइम काम कर रहा था। अब Hexokinase एंजाइम कैसे काम करेगा? Hexokinase एंजाइम काम करेगा in the presence of ATP. तो इसके अंदर inhibitor जो है, inhibitor मैं बोल रहा हूँ एटीपी है, ठीक है। दूसरा क्या है? Glucose six phosphate, glucose six phosphate. अब आप लोग बोलोगे कि मतलब एटीपी तो यहाँ पे यूज़ हो रहा है, तो ये एटीपी inhibitor कैसे हो सकता है, ठीक है। तो एटीपी inhibitor ऐसे हो सकता है कि एटीपी की कंसंट्रेशन अगर सेल के अंदर ज़्यादा हो जाए, नॉर्मल से ज़्यादा, ठीक है, तो ये स्टेप inhibitor का काम करेगा यहाँ पे, ठीक है। ये तो था फर्स्ट। और जो मेरे पास glycolysis का स्टेप नंबर थर्ड था, थर्ड, अच्छा ठीक है, एक चीज़ और इसके अंदर जो दूसरा inhibitor कौन सा है, glucose six phosphate. Glucose six phosphate अगर ज़्यादा बन गया तो ये ही inhibitor का काम कर देगा, ये भी इनहिबिट कर देगा किसको, Hexokinase को, ठीक है, कि हाँ बहुत बन गया अब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, अब ज़रूरत नहीं है सेल को, ठीक है। तो ये थे दो inhibitor, ठीक है। अब क्या स्टेप थर्ड क्या था कि फ्रक्टोज, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो रहा था किसके अंदर, fructose one six bisphosphate, fructose one six bisphosphate in the presence of phosphofructokinase one, ठीक है। ये शॉर्ट फॉर्म लिखी है मैंने, Phosphofructokinase वन। यहाँ पे भी एक एटीपी का लॉस हो रहा था, मतलब, मतलब क्या है मेरे पास कि इस स्टेप को, इस स्टेप को भी करने के लिए एक एटीपी का लॉस हो रहा था। ये स्टेप भी मेरे पास कैसा है, इरिवर्सिबल, मतलब रिवर्सिबल स्टेप नहीं है, ये रिवर्स नहीं हो सकता एक बार ये प्रोडक्ट बन गया तो, ठीक है। तो यहाँ पे एंजाइम काम कर रहा है वो क्या है, Phosphofructokinase वन। तो अब ये किसकी प्रेजेंस में कैसे काम करेगा देखते हैं। Phosphofructokinase वन जो एंजाइम है, तो इसके लिए activator कौन है और inhibitor कौन है वो देखते हैं। प्लस, प्लस का मतलब activator, activator किस, इसके लिए क्या होगा, एएमपी, ठीक है। Activator क्या होगा, एएमपी। और inhibitor, inhibitor क्या होगा, inhibitor होगा जो एटीपी की कंसंट्रेशन अगर सेल के अंदर ज़्यादा हो गई तो ये मतलब इनहिबिट कर देगा, ठीक है, ये स्टेप को। और क्या होगा, fructose one six bisphosphate, bisphosphate.
ठीक है। अगर इस ये अगर सेल के अंदर ये अब ये ज़्यादा बन गया इसका प्रोडक्ट, तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक ये इसको इनहिबिट कर देगा, ठीक है। और activator क्या है, एएमपी, ठीक है। एक और activator मैं इसमें लिखना चाहूँगा, वो क्या है, फ्रक्टोज टू सिक्स बिसफॉस्फेट, बिसफॉस्फेट, ठीक है। ये भी एक activator का काम करेगा इसके अंदर, फ्रक्टोज टू सिक्स बिसफॉस्फेट। और inhibitor के अंदर क्या आएगा कि अगर एटीपी की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो तो ये स्टेप क्या होगा, इनहिबिट हो जाएगा। और फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट की कंसंट्रेशन अगर ज़्यादा होगी तो ये इनहिबिट कर देगा इस एंजाइम को, ठीक है। और एक और भी inhibitor आता है सिट्रेट, जिसको हम साइट्रेट भी बोल सकते हैं या फिर सिट्रेट भी बोल सकते हैं। सिट्रेट भी इनहिबिट करता है Phosphofructokinase वन को, ठीक है। अब बोलोगे सिट्रेट क्या है, सिट्रेट क्या है कि जब जैसे टीसीए साइकिल स्टार्ट होती है उसके अंदर आता है, ठीक है। पायरुवेट जो अपना एंड प्रोडक्ट है पायरुवेट, पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम, एसिटाइल कोएंजाइम से आगे सिट्रेट बनेगा। जो अगर सिट्रेट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, सिट्रेट क्या करेगा, इस एंजाइम को ब्लॉक कर देगा या फिर इनहिबिट कर देगा, ठीक है। तो ये मेरे पास दो स्टेप है, दो स्टेप के अंदर हमने पढ़ा है कि कैसे हम regulate कर सकते हैं glycolysis को, ठीक है। तो स्टेप नंबर जो लास्ट था, स्टेप नंबर 10th, ठीक है, वो क्या था, PEP, phospho enol pyruvate. Phosphoenol pyruvate जो है वो कन्वर्ट हो रहा था किसके अंदर, पायरुवेट के अंदर, पायरुवेट, ठीक है। इसके अंदर कौन सा एंजाइम, एंजाइम काम कर रहा था, इसके अंदर जो एंजाइम काम कर रहा था पायरुवेट, Pyruvate Kinase enzyme काम कर रहा था। और इसके अंदर क्या है, ए, एटीपी की फॉर्मेशन हो रही थी, कितने मॉलिक्यूल, दो, ठीक है। अच्छा, अब देखो ये लास्ट स्टेप था, और अब इसको हम जो Pyruvate Kinase है इसको हम कैसे regulate कर सकते हैं, इसकी शॉर्ट फॉर्म मैं लिख रहा हूँ पीके, ठीक है, पीके Pyruvate Kinase, ठीक। इसको हम कैसे regulate कर सकते हैं, देखो इसके लिए जो activator तो होगा मेरे पास, activator मतलब प्लस, इसका, अ, एंजाइम को एक्टिवेट करेगा वो एक तो क्या है मेरे पास एएमपी।
एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, एएमपी का मतलब, ठीक है। अच्छा, अब इसको इनहिबिट कौन करेगा? मतलब कि regulate में दो चीज़ें आती है, एक तो activator आता है और एक inhibitor आता है। तो इनहिबिट क्या करेगा? इनहिबिट इसको एक तो मेरे पास एटीपी करेगा। अगर एटीपी की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गई तो अगर एटीपी की कंसंट्रेशन सेल के अंदर ज़्यादा होगी तो ये खुद ही इस एंजाइम को इनहिबिट कर देगा, ठीक है, क्योंकि एटीपी ज़्यादा बन रहा है, दो एटीपी यहाँ पे एक स्टेप के अंदर बन रहा है, ठीक है। और क्या है, एसिटाइल कोएंजाइम, एसिटाइल को, तो acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A is also act as a inhibitor, ठीक है। एसिटाइल कोएंजाइम ऑल्सो क्या करेगा, इनहिबिट करेगा किसको, Pyruvate Kinase एंजाइम को, inhibitor का काम करेगा, ठीक है। तो ये थे कुछ activator और इनहिबिटर्स कुछ एंजाइम्स के लिए कि कैसे regulate करेंगे साइकिल को। और एक चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि जो थर्ड स्टेप है glycolysis साइकिल का, वो rate limiting step है, ठीक है। ये डिटरमाइन मतलब ये स्टेप काफ़ी स्लोएस्ट स्टेप है, ठीक है, glycolysis साइकिल का, और ये मतलब डिटरमाइन करेगा रेट ऑफ रिएक्शन को, ठीक है, पूरी जो आगे रेट ऑफ रिएक्शन की कैसे किस रेट से रिएक्शन होनी है, ठीक है। तो ये थे कुछ रेगुलेशन। और हाइड्रोजन आयन भी क्या है, मतलब inhibitor का काम करेगा Phosphofructokinase एंजाइम का, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी कि काफ़ी इजी लैंग्वेज के अंदर मैंने बताया है बहुत सारी चीज़ें, मतलब कौन सी चीज़ें एज ए activator काम करेगी, कौन सी एज ए inhibitor काम करेगी। I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो समझ में आई है, अच्छी लगी है तो लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल हो और आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you so much.